YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
चलिए अब आपको सुनवाते हैं बीजेपी प्रवक्ता Sambit Patra को जो pressconference कर रहे हैं।
के नाम पर गरीबों के साथ, दलितों के साथ उपहास और भद्दा मजाक राहुल गांधी ने किया है। Politics of performance versus politics of luxury. आप सुबह सो के नहीं उठ सकते हैं, भूख, एक वक्त की भूख को आप झेल नहीं सकते हैं, और आप बड़ा परिवर्तन लाना चाहते हैं। आप बात करते हैं आंदोलन की। आप लोग कांग्रेस के जो नेता हैं और कांग्रेस के जो प्रणेता हैं, गांधी परिवार हो चाहे कांग्रेस के बाकी आला नेता हो, they are used to the politics of luxury. आनंद के वातावरण में रहना, विलासिता में रहना और विलासिता के माध्यम से अपने जीवन को बसर करना, यही कांग्रेस की नीति है। यहां बिल्कुल आप कॉन्ट्रास्ट देखिए, एक साधारण पिछड़े वर्ग से आया हुआ, लोकतांत्रिक तरीके से चुना हुआ, सबका चहेता प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी, जो विश्वास करते हैं politics ऑफ परफॉर्मेंस में, जिन्होंने दलितों को मुख्य धारा में, सुबह हमने जनधन योजना के विषय में बताया था, मुद्रा के विषय में बताया था, सबसे ज्यादा एमपी और एमएलए हमारे पार्टी के दलितों में से हैं। अर्थात राजनीतिक समावेश और आर्थिक रूप से समावेश दोनों को ही किसी ने धराधाम पे उतार के हिंदुस्तान में दिखाया है तो politics ऑफ परफॉर्मेंस के माध्यम से श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और आज राहुल गांधी जी उन्हें एंटी दलित कहते हैं। राहुल जी, एंटी दलित कौन है? 70 वर्षों तक जिन्होंने दलितों को फाइनेंशियल इंक्लूजन से बाहर रखा, उनका अकाउंट तक नहीं खोला, जो लोग एक वक्त भूखे नहीं रह सकते हैं, जो सुबह उठकर उपवास तक करने नहीं आ सकते हैं, वो लोग एंटी दलित हैं, या जो दलितों को मुख्य धारा में लेकर एक साथ आगे बढ़ रहे हैं वो एंटी दलित हैं। राहुल जी, यह उपवास और ये छोले भटूरे, ये सुनने में तो शायद हमें कई बार अजीब लगता होगा, सत्ता के भूख का खेल है। यह केवल छोले भटूरे का भूख नहीं है। This is the hunger for power. यह सत्ता का भूख है। सत्ता से बाहर गांधी परिवार एक मुहूर्त के लिए नहीं रह सकती है। जल बिन पानी, जल बिन मछली, उस तरह की हालत उनको होती है। किसी भी कीमत पे, चाहे कुछ भी करना पड़ जाए, समाज को समाज से लड़ाना पड़ जाए, हिंसा फैलाना पड़ जाए। मध्य प्रदेश में जिस प्रकार से बात की गई थी, चलो आग लगा देते हैं, आग लगाने की राजनीति करनी पड़ जाए।